तो दोस्तों, काफ़ी लंबे समय के इंतज़ार के बाद Deadpool 3 या कहा जाए Deadpool & Wolverine का टीज़र हमें मिल ही गया, जिसको देखकर इतना तो कंफर्म हो जाता है कि Deadpool ही MCU का मसीहा बनेगा। तो यार टीज़र के बारे में बात करते हैं, जहां ओपनिंग सीन में हमें देखने मिलता है कि वेड अब वो मार काट वाली लाइफ को पीछे छोड़ चुका है और छोटा और सुखी परिवार वाली फीलिंग के साथ उसकी ज़िंदगी आम इंसानों की तरह चल रही है, जहां वो Vanessa, Peter, Blind Al, Dopinder, Negasonic, Colossus, Yukio, Buck, Shatterstar के साथ अपना बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा होता है। बट जस्ट नेक्स्ट सीन में हमको देखने को मिलता है कि बेचारे Deadpool की लाइफ में क्राइसिस भी चल रहे हैं और वहीं अगले शॉट में दरवाज़ा नॉक होता है और सामने देखने को मिलते हैं टीवीए के लोग। और Deadpool और टीवीए का कनेक्शन आपको Deadpool 2 से मिलेगा, क्योंकि लोकी की तरह उसने भी टाइमलाइन में छेड़छाड़ की है। बट आगे हमें ये पता चलता है कि उनको उसके कांड से नहीं बल्कि उसको Deadpool की कैपेबिलिटीज़ का अंदाज़ा है और उसी की वजह से उन्होंने वेड को अप्रोच किया है। अगले शॉट में हमें देखने को मिलता है एजेंट पैराडॉक्स, जो वेड को बताता है कि क्यों टीवीए को उसकी ज़रूरत है। अब यहाँ पर थोड़ी डिटेल में समझते हैं। तो पैराडॉक्स मोबियस का फ्यूचर वर्जन है, इसका रेफरेंस आपको कॉमिक्स में मिल जाएगा। अब जब यहाँ आप आगे बढ़ेंगे तो आपको देखने को मिलेगा टेम्पोरल लूम, जैसा हमने लोकी सीजन 2 में देखा था। बट फ़र्क ये है कि वहाँ पर जो टेम्पोरल लूम हमने देखा था वो लूम हॉरिजॉन्टली प्लेस था, बट ये लूम वर्टिकली प्लेस्ड है। तो ऐसा भी हो सकता है कि ये कोई और टाइमलाइन हो। इस चीज़ के बारे में किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। अब हम आगे अलग-अलग मार्वल मूवीज़ के Easter eggs देखने को मिलेंगे। बट इसके बाद जो सीन आता है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। अब ये सीन प्रेजेंट करता है एक गंजे आदमी को, अब आई मीन औरत को, जो है कैसेंड्रा नोवा, जो इस फिल्म में मेन विलन का रोल प्ले करने वाली है। मैं बता दूं कि जितना पावरफुल चार्ल्स जेवियर है, उससे कहीं ज़्यादा खतरनाक, ब्रूटल और डेंजरस उसकी बहन कैसेंड्रा नोवा है। लेकिन इसके बाद टीज़र पेस पकड़ता है, जहां अगले सीन में जब हम Deadpool को एक गुफा में देखते हैं जहां बहुत सारे दांत देखने को मिलते हैं। ये शायद मार्वल कॉमिक्स की सैवेज लैंड का रेफरेंस हो सकता है। तो सैवेज लैंड कजार नाम के सुपर हीरो का एरिया है। मैं इसके बारे में बस इतना ही बताऊंगा अभी आपको। इसके बाद एक के बाद एक मस्त चीज़ें देखने को मिलती हैं, जहां हम देखते हैं एक बंदे को जो पीछे से Wolverine की तरह दिख रहा है। और लोगन का ये लुक मार्वल की एक और कॉमिक Wolverine पैच का रेफरेंस है। और अगर ये Wolverine का पैच लुक है तो डेफिनेटली ये जगह माद्रिपुर है, क्योंकि Wolverine की ये फेवरेट जगह है। उसके बाद आप Deadpool को सूटअप होते देखोगे, वो क्लासिक क्लोज शॉट्स में, जहाँ कॉस्ट्यूम डिज़ाइन, कलर और कॉस्ट्यूम लुक्स काफ़ी डिफरेंट हैं पिछली दो मूवीज़ से। बट नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि वो टीवीए से सूटअप करके टीवीए वालों को ही मार रहा है। लेकिन ये बर्फ़ वाला सीक्वेंस शायद एज ऑफ अल्ट्रॉन के टाइम का है, क्योंकि भले ही टीवीए वालों ने काम नेक्सस इवेंट को प्रिवेंट करने के लिए उसको भेजा है, बट Deadpool वो इंसान है जो नेक्सस इवेंट क्रिएट करता है। फिर वही 20th Century Fox के लोगो वाला सीक्वेंस देखने को मिलता है। यहाँ नोटिस करें तो आपको देखने मिलेगा अलायत, गार्डियन ऑफ द वॉइड, जो वहाँ पर सरेंडर किए हुए टीवी एजेंट को ऊपर खींच लेता है। उसके बाद के सीन में हमें देखने को मिलता है पियरो, जिसने X-Men की ओरिजिनल मूवीज़ की सीरीज़ में विलन प्ले किया था। वहीं एक तरफ फटी हुई बुक देखने को मिलती है, जहां हमें हिंट मिलती है एवेंजर्स सीक्रेट वॉर्स की। और यहीं पर हमें शैडो देखने को मिलती है Wolverine की, जब वो अपने क्लॉज को बाहर निकालता है।
तो अगर ओवरऑल टीज़र को देखें तो टीज़र सीक्रेटिव तो है ही, साथ ही साथ ज़बरदस्त एंटरटेनमेंट भी है उसमें। ऊपर ऊपर की स्टोरी दिखाकर हुक कर दिया है ऑडियंस को। अब देखते हैं आगे क्या होता है जब ट्रेलर रिलीज़ होगा फिल्म का। और अभी डिटेल्स पर बात करेंगे लेकिन नेक्स्ट वीडियो में। अपने ओपिनियंस मेरे साथ आप इस वीडियो के रिगार्डिंग ज़रूर शेयर करना। तब तक के लिए गुड बाय।